है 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 यह बच्छो स्वांगत ने आपका एक बर फिर फिर इसके ऑन लाइन ग्लासेस में तो बच्छो चैप्टर नबर से एक समाना चल रहा है एलेक्ट्रिक सर्किट और इस ए्लाक्रिक सर्किट वाले चैप्टर में हमने मीटर से टुपढ़ लिया है विभा मापी हमने और विभा मापी का हमने एक अरुप्यों भी बढ़ा था लास्त वीडियो में कि विभा मापी की साहिता से किसी प्राक्विक सेल का आंत्री प्रतिरोद क्याद करना तो उसके लिए क्या फॉम्मला था small r is equal to l1 minus l2 upon l2 into r ठीक है यह आंत्री प्रतिरोद का फॉमला है ayo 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 क्या लुवन है खुले परिपथ के लिए संतुला नम्बाई कि खुले परिपथ के लिए कि संतुला नम्बाई भुला परिपथ कौन होता हैं जिसका माट्री प्रतिरोद निकाल रहे हैं वो खुले परिपथike विभाव मांपी कि साहता से एंथ्रिक निकाला था ठीके बच्छों तो ऑज का मैस्मापी क्या है पड़िंगे निया हम सब्सक्राइब पड़ सेखर DAN का आंत्री प्रतिरोद ग्यात करना और जो सेकंड अनिफ्यों कम पढ़ेंगे आज कि आज का टॉपिक हमारा जो सेकंड एक एक जो एकस्पेरीमेंट है जो इसका एप्लिकेशन वो पढ़ेंगे वह क्या है कि विभाव मापी कि विभाव मापी की सहता से विभाम आपी की साहता से दो प्रात्मिक सेलों प्रात्मिक सेल ठीक है प्रात्मिक सेल आप जाने के प्रात्मिक सेलों के विदुत वाहक बलो की विदुत वाहत बलो की तुलना करना ठीक है यह मारा आचा टॉपिक रहेगा विभाव मापी की साहता से दो प्रात्मिक सेलों के विदुत वाहत बलो की तुलना करनी है ठीक है बच्चों comparison of EMF of two primary cells with the help of potential meters दो प्रात्मिक सेलों की विदुत वाहत बलो की तुलना करना कलियर है ठीक है तो बच्चों यारी हमें करना क्या है सपोस करो मेरे पास दो प्रात्मिक सेल है और पहले वाले सेल का मानलो विदुत वाहत बलो है हमें E1 upon E2 find out करना है, यह हमारा objective रहेगा, what is E1 upon E2, वदुत वहादबरो के तुलना, E1 ratio E2, ठीक है, तो विभाव मापी के साहता से इस experiment को पूरा करने के लिए, हम एक circuit बनाएंगे, ठीक है, तो आपको पता है, विभाव मापी का कोई सा भी अनुपरियोग हो, कोई सा भी experiment application हो, परातप्नीक परीपत में कोई परिवर्तन नहीं होता, पॉचल्व ऑसको बनाते हैं हम देखो, है तो यह हम बना रहे हैं परातप्नीक परीपत, यह एक संचेक सैल में लगा दिया, मैट्छी बाला सेल होता है जो, एक कॉंजी, एक धारा ले अट्रड लगा दिया, कंट होता है विभाम मापी का तार होता है कि यह विभाम मापी का तार हो गयाँ बच्छों A लेकर और तो A बी क्या है बिभाम मापी तार है और A जुड़ा है positive से और B जुड़ा है से यह जो सेल होता है इसका उरुत्म हखबल कितरा मान रहे ई-पी ठीक है यह संचायक सेल है और यह वादो कुझी हमारे पास है कि और धारण इंतरक रहेच ठीक है कुझी लगी होई है तो सर्किट में क्या फिलो होगा करंट फिलो होगा ठीक है अब ये बन चुका है मारा प्रात्मिक परीपत ठीक है अब देखें हमें जिन सेलों के वुदुत वाहत बोलों के तुलना करनी है उसको जोडते हैं अपन सेकेंडरी सर्किट में यानि जित्यक परीपत में ठीक है अब देखें मालों पहला सेल में जोड़ों ये सेल होगे मालों ईवन प्लस माइनस ये मैंने सेल जोड़ दिया ईवन इसका वज़ुत वहत बन है इसका पॉजिटिव जोड़ दिया मैंने विवमाफी के हाई वोल्टेज वाले पॉइंट से यानि ए बिंदो से ठीक है और एक कुंजी होती है टूवे की दियुमार की कुंजी उसके हम दो प्लग लगा सकते हैं इस तरह है तो बाचोए एक्स ये बाई और ये जैड ये टूवे की होती है दियुमार की कुंजी से बोलते हैं दियुमार की कुंजी क्या बोलते हैं इसको दियुमार की कुंजी तो य लगा सकते हैं एक लगा सकते हैं तीन सिरे हो गए एक्स वाई जैड तो मैंने सेल एवन का जो पॉजिटिव है वो कॉइंट ए से जोड दिया और इसका नेगेटिव मैंने एक्स सिरे से जोड दिया ठीक है अब अचा वाई और जैड तो वाई वाले सिरे जो होता है इसका ग्युमांटी गुंची का जो मध्य वाला सिरा है उस वाई वाले सिरे के साथ हम ग्याल लनो मीटर जो होते हैं धारा मापी जोडते हैं और धारा मापी का दूसरा सिरा हमेशा की तरह एक जोपी से हम जोड दे प्रेक्ट है वाइब वाला सिरह हो गया अब बचा जैड सिरह अब वो जो हमारा दूसरा वाला सेल होगा प्लास माइनस इसका मालों विदुत महत्वल है एटू अब इसका माइनस सिरह हम जोड़ते हैं जैड सिरे से तो इसे हम यह दूवालनी कुँजी काम लेते हैं तो एकई काम लेते हैं जिसमें तीन सेरे हो और चैनल लगा सकते हैं को तो बचा इस सेहरे साकित स्वार बनाते हैं अब समझ खुके हैsen यह infection प्राविक परीपत अब यहाला बॉन्पन कॉम थिक है और ये वारा जो बीचे जुड़ा हुआ है वह है दित्य। परिपथ यारी गौण परिपथ केलिए रहे हैं तो बनाने के लिए हमें जिन दो सेलों के जिन दो क्राक्निक सेलों के वुद। बाहत बलों के तुलना करनी है उन दोनों के धनात्मक सिरे पॉइंट ऐसे जोडते हैं मैं अगो बता हूँ बताया हुआ है कि सर्किट में विभाव मापी वाले सर्किट में कि सारे जो positive है वो point A से जोड़ने छी है एबन का जो negative है वो हमने दीव मार्गी कुझी टू बेखी के X से जोड़ दिया दिवमार्गी कुझी का जो मते सिरा ने जाजम से जिए जोड दें हैं जोक्य से जोड देते हैं ठीक है तो आप करते कैसे हैं अब को पता है सबसे पहले हम के डॉट लगाते हैं आप देख रहे हो कि करेंट कांसे पाले होगा प्लस से मानेस की ओर हैंने करांट यह से बीकी ओर फिलो हो जाएगा फिराख फिकत है सबसे पहले वहीगाम करना आपको यहां लगाते हैं आपको जो किसे नौट करना है कि हमारा जो विक्षेट है वह विक्षेट आएगा दोनों तरफ आरहे के नहीं आए तो करना के है अगर मैं मालों X और Y के मद्दे डॉट लगाता हूं किसे मद्धे dot लगा गिया X और Y के बगद है मैंने X और Y के मद्धे dot लगाया तो हमें पता है कि अब E1 cell परिपात मजुड़ गया X और Y के मद्धे dot लगाया तो E1 cell किस मेजुड़ गया परिपात मजुड़ गया E2 का कोई connection नहीं हुआ याद इसका मतलब यह हुआ कि अब यह वाले स्तिती बन गई यह सरकित बन गया यहाँ कोई connection नहीं है तो evil वाला जो cell है वो परीपत बे जुड़ चुका है अब हम जोकी से इसके लिए क्या ग्याद कर लेते हैं संतुल रंबाई ग्याद कर लेते हैं बना जोकी को दोनों पॉंट्स पर लेकियाएं हम ऐसा जौकी के लिए मैं जहांपर ईवन के लिए हमें धारा मापी में विक्षयर जीरो मिल जाए तो सपोस्व करों किरो कि है अध्योटी संतूलन लंबाई क्या हूँ ऐल बनव हुआ है संतूलान नमबाई का मतला ने ऐसा where oh जिसके लिए ध्ञार मापी में विक्षिप क्या आ जाए जेरो आजाय उस्य विंदू की इस मेलगके संतूलन नमबाई तो ऐसे डाञिंध iphone के लिए सिध्धान से क्या लिख सकते हूं विखुल आपको पता है कि e1 is equal to xl1 equation number first x क्या होती है विभाव प्रामनता जहां x मेरे पास है विभाव प्रामनता अब हुम क्या करेंगे e1 और e2 के मदद दॉट को अठा नहीं है ठीक है अब e1 डिस्करेक्ट हो गया अब डॉट को हम किसके मदद लगा देंगे y और z के बीच में लगा देंगे जो डॉट हमने जो प्लग हमने x और y के बीच में लगा रखाता अब उस x और y के बीच में से हटा कर अब डॉट कहा देंगे y और z के बीच में लगा देंगे तो कनेक्शन कुछ ऐसा हो जाएगा तो यहीं परिपात्रा कौन सा से जुड़ गया इटू से जुड़ गया तो वहीं जो की किसा हैता से एक ऐसा पॉइंट नौट करते हैं जिसके लिए विक शेप क्या आजाए जेड़ो आजाए धारा मापी में तो यदि सेल इटू के लिए यदि सेल इटू के लिए संतूला लंबाई यदि सेल इटू के लिए संतूला लंबाई एल्टू हो तो सेल एटू के लिए संतुर नम्बाई एल्टू हो तो वही विभोमापी के सिध्धान से क्या लिख सकते हो आप कि एटू इस एक्वाल टू एक्स एल्टू तो एक्वेशन नम्बर कौन से हो गई एक्वेशन नम्बर टू ठीक है तो एल्टू के लिए संतुर नम्बाई और एक्वेशन नम्बाई ठीक है तो हम इसी तुल्ण करनी है तो हम क्या करें समीकराश में दो का भाग दें मुझकै तो लहीं है लहीं नहीं कि लिए विभावपनाद गार्व methods a कि पहने ही फोक्या हो कि बैस मुझका या फोक्य अइक्स-चे टू is equal to क्या आजाएगा L1 upon L2 equation नम्मर 3 सबच़के बैर बच्चो तो 2 सेलो के विदुत वाहत बलों का जो अनुपात है समय का 3 क्या कहरी है हम से कि 2 सेलो के विदुत वाहत बलों का जो अनुपात है वो उनकी संतूलन नम्मर्यों के अनुपात में होता है ये इसका मतलब है E1 upon E2 is equal to L1 upon L2 2 सेलो के विदुत वाहत बलों का अनुपात उनकी संतूलन नम्मर्यों के अनुपात के बराबर होता है ठीक है E1 upon E2 is equal to L1 upon L2 तो चुछ ये तो एक reading होगी कि एक पाठियांग कोगा next हम क्या change करेंगे next change करने के लिए हम क्या करेंगे धारा नियंत्रक से परिपत के resistance को change करेंगे परिपत के प्रतिरोध को change करेंगे तो वहाँ से आपको फिर E1, E2 के readings कुछ अलग मिलेंगी तो यहां से बन 4-5 set कर लेते हैं E1 upon E2 का फिलास में क्या लेता है उसका average ध्याना कि E1 upon E2 is equal to L1 upon L2 तो यह हमारा छोटा सा experiment था कि दो सेलों के विदुद्ध वहाद बलों के तुलना करना तो हमने क्या सीखा कि जो विदुद्ध वहाद बल का अनुपात है वो उनकी संतुरा न भाईयों के अनुपात में होता है क्लियर है तो आज के लिए तना ही एक छोटा सा टॉपिक हमने बढ़ा ठीक है अपने एक ही टॉपिक पढ़ने है बहुत जादा नहीं लोड ले रहे हैं हम केवले ही टॉपिक हम पढ़ रहे है एक टॉपिक कम्लीट करना है क्लियर है तो यह आपका हो चुका है नेक्स्ट हम अगली वीडियों पढ़ेंगे गुडबा